राजस्थान में लोगसभा चुनाफ के दूसरे चरण में शक्रवार को 13 लोगसभा शेत्रों के लिए वोटिंग चल रही थी इस बीच सबसे होट सीट बन चुकी बाड मेर जैसल मेर में मतदान के दौरान आरोप प्रत्यारोप का दौर चरम पर रहा कॉंग्रेस नेता हरीश चौधरी, कॉंग्रेस उमिद्वार बेनिवाल और निर्दलिय रवेंदर सिंग भाटी ने सोचल मीडिया निटवर्किंग साइट पर पोस्ट कर चुनाफ में धांधली के आरोप लगाए वहीं कलेक्टर निशान्त जैन का कहना है कि महबर्ण, थुम्बली और हरपालिय सेवडा से कुछ शिकायते मिली हैं पुलिस प्रशासन ने स्थिती को नियांतरण में ले लिया है, पोलिंग प्रभावित नहीं हुई है बायतु विधायक हरीश चौदरी ने बाडमेर के थुम्ली पोलिंग स्टेशन पर एजेंट और अन्य के साथ मारपीट का आरोप लगाया है उनका आरोप है कि यहां किसी को भी मतदान नहीं करने दिया जा रहा है पोलिस के संरक्षन के अंदर वोटिंग करवाई जा रही है, पोलिंग एजेंट को मारपीट कर भगाया जा रहा है वहीं कॉंग्रेस उमिद्वार उमेदा राम बेनिवाल ने भी मतदान के दोरान सोशल नेटवरकिंग साइट पर पोस्ट कर गंभीर आरोप लगाये हैं उन्होंने लिखा है कि निर्वाचन आयोग की अचार सहिता की खुले आम धजजियां उड़ाई जा रही है मतदान केंद्र पर अंदर वोटिंग हो रही है और मतदान केंद्र का मुख्य द्वार निर्दलिय प्रत्याशी के बैनर से सजाया हुआ है शिव जैसलमेर और सिवाना में बहारी लोगों ने कई जगा बूत कैप्चर कर लिये हैं और फर्जी वोटिंग की जा रही है कॉंग्रेस पोलिंग एजेंट्स को मारपीट कर धमकाया चा रहा है उन्होंने एक पोस्ट में लिखा कि निर्दलिय प्रत्याशी के समर्थकों ने शिव विदानसभा शेत्र के बूत संक्या 36 धोलिया में कॉंग्रेस पाटी के बूत एजेंट्स पपूरा मेगवाल के साथ मारपीट करके बूत से बाहर निकालने जैसी कायरान हरकत की है वही निर्दलिय विधायक रवेंद्र सिंग भाटी भी पीछे नहीं रहे उन्होंने भी सोचल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर एक ट्वीट करते हुए लिखा कि जैसल मेर विधानसभा शेत्र के बूत संक्या 36 राज के उच माधमिक विद्याले रागव में मेरे शेत्र के मतदताओं के साथ हो रहा सौतेला विवार निराशा जनक है प्रशासन से मेरा नुरोध है कि कृपया इस मामले में संग्यान लेकर उचित कारवाई करें वहीं भाटी ने आगे लिखा है कि बायतू विधानसभा के अंदर मेरे एजेंटों को बूत से बाहर निकाला जा रहा है और वोटिंग मशीन पर मेरे नाम पर पट्टी लगाई जा रही है ये कैसा लोगतंत्र है आखिर प्रशासन किसके दबाब में काम कर रहा है और क्या चल रहा है बाड़ मेर में नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखे रहिए योस 24